नमस्कार। अपने चल रहा था राजस्थान की अपवाह प्रणाली और राजस्थान की अपवाह प्रणाली में अपन जब नदी देखने जा रहे हैं वो देखने जा रहे हैं साबरमती नदी। और ये जो साबरमती नदी है ये राजस्थान से निकलती है उदयपुर से, लेकिन ये गुजरात की प्रमुख नदी और गुजरात की प्रमुख नदी होने के साथ साथ गुजरात की सबसे प्रदूषित नदी भी ये मानी जाती है। जैसे राजस्थान की सबसे प्रदूषित नदी लूनी मानी जाती है, वैसे ही ये गुजरात की प्रमुख भी है और गुजरात में सबसे प्रदूषित नदी भी है। देखते हैं ये जो साबरमती है इसका उद्गम अपने उदयपुर में कोटड़ा तहसील में कोठ कोठारी गांव है और पास में ही पादरला की पहाड़ियां हैं, झाड़ोल के पास की बात है, वहां से ये निकलती है। नदी का नाम है साबरमती नदी। साबरमती नदी मैप से समझते हैं अपन साबरमती नदी को। यहां पर आप देखिए उदयपुर है और इस उदयपुर से ये नदी निकलती है, इस उदयपुर से यह नदी निकलती है। उदयपुर से निकलने के बाद ये नदी आगे बढ़ती है और यहाँ आपको पता है गुजरात, गुजरात में चली जाती है। और फिर आगे जाने के बाद में यहाँ है खंबात की खाड़ी, खंबात। ये गुजरात, इस गुजरात की यह प्रमुख नदी है। गुजरात की क्या है? प्रमुख नदी है। अपने राजस्थान में और इसकी सहायक नदियों की बात करें तो इस साइड से एक नदी मिलती है जिसका नाम है सई, जिसपे सई परियोजना है और सई सुरंग बनी हुई है। सई सुरंग के माध्यम से जवाई बांध में पानी की आपूर्ति होती है। और इस साइड अगर बात करें तो मानसी, वाकल, इसके अलावा इसकी और भी जैसे हथमती है, वेत्रक है, और भी कई सहायक नदियां जिसका भी अपन अध्ययन करने वाले हैं। लेकिन इसमें अपन मुख्यतः अपन देखें तो ये यहाँ से उद्गम, ये समापन, कुल लंबाई इसकी बात करें तो 416, राजस्थान में ये मात्र 45 किलोमीटर बहती है। बाकी गुजरात की प्रमुख नदी है। अब इसके किनारे स्थान अगर देखें अपन, इसके किनारे स्थान, स्थान में पहला यहाँ, दूसरा यहाँ, तीसरा यहाँ, ये तीन स्थान अपने को देखने हैं कौन कौन से हैं। पहला जो यहाँ पर स्थान है इसका नाम है गांधीनगर। दूसरा जो स्थान है ये गांधीनगर, दूसरा जो स्थान है ये है साबरमती आश्रम, साबरमती आश्रम पहला, दूसरा और तीसरा स्थान इसके नजदीक जो स्थित है उसका नाम है अहमदाबाद।
तो ये अपनी नदी है, ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसमें मैप इसका इंपॉर्टेंट इतना नहीं है। सई, मानसी, वाकल, हथमई, वैतरक, ये इसकी सहायक नदियां हैं अभी जिनका अपन अध्ययन करने वाले आगे, और उद्गम वगैरह अपन इसका देखते हैं। इसका आप स्क्रीनशॉट लेना चाहो तो एक स्क्रीनशॉट आप ले लें इसका। सबसे पहले बात करते हैं अपन उद्गम की। उद्गम की बात करते हैं तो कोठारी गांव है और तहसील है कोटड़ा, कोटड़ा तहसील उदयपुर। यहां से इस नदी का उद्गम होता है और यहां से उद्गम होने के बाद में यह नदी यहां से सीधी निकल जाती है उदयपुर से गुजरात के लिए। उद्गम के बाद प्रवाह है, प्रवाह है इसका दो राज्यों में होता है। दो राज्य कौन कौन से हैं? राजस्थान प्लस गुजरात। प्रवाह में अगर अपन जिले देखें तो राजस्थान का एक ही जिला है उदयपुर, जिसमें ये प्रवाहित होती है और उसके बाद में उदयपुर के बाद सीधी कहाँ चली जाती है? गुजरात में। इसके समापन की बात करें, इसका समापन कहाँ होता है? तो इसका समापन होता है खंबात की खाड़ी, जिसको कैम्बे की खाड़ी भी अपन कहते हैं। खंबात की खाड़ी, वही अरब सागर। ऑप्शन में अरब सागर नहीं हो तो खंबात की खाड़ी, सॉरी अरब सागर और खंबात की खाड़ी दोनों हो तो भी खंबात की खाड़ी करना है, खंबात की खाड़ी नहीं हो तो अपने को अरब सागर करना है। इसकी बात करें अपन कुल लंबाई की, तो कुल लंबाई इसकी 416 किलोमीटर है। और राजस्थान में लंबाई की बात करें तो राजस्थान में ये मात्र 45 किलोमीटर लंबी है। और ध्यान रखना, राजस्थान की एकमात्र नदी नदी है जिस जो राजस्थान से उद्गमित, उद्गमित का मतलब होता है उद्गम, यहां होता है इसका उद्गमित होती है, लेकिन गुजरात की, लेकिन गुजरात की मुख्य नदी है, गुजरात की मुख्य नदी, और गुजरात की मुख्य नदी के साथ ही यह गुजरात की क्या है, ये गुजरात की सबसे प्रदूषित नदी भी है। एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले लें आप। आगे अपन देखते हैं इसकी जानकारी।
यह जो नदी है जो अपन ने देखी है, गुजरात की मुख्य नदी है, यह गुजरात की सबसे प्रदूषित नदी भी है। गुजरात की सबसे प्रदूषित नदी, गुजरात की सबसे प्रदूषित नदी है, गुजरात की मुख्य नदी है और एकमात्र ऐसी नदी है जो राजस्थान से निकलती है और गुजरात की मुख्य नदी है। इसके अलावा ये जो नदी है इस पर देवास जल सुरंग बनी है। राजस्थान में उदयपुर में देवास जल सुरंग बनी है और ये जो जल सुरंग है ये 11.5 किलोमीटर लंबी है, जो सबसे लंबी जल सुरंग मानी जाती है, सबसे लंबी जल सुरंग। यह जो जल सुरंग है ये बनाई गई उदयपुर की झीलों में, उदयपुर की झीलों में साबरमती नदी का, का पानी पहुंचाने के लिए। उदयपुर की जो झीलें हैं उनमें साबरमती नदी का पानी पहुंचाने के लिए देवास जल सुरंग बनाई गई, जो सबसे लंबी जल सुरंग है, 11.5 किलोमीटर इसकी लंबाई है। इसकी सहायक नदियों की अपन बात करें, सहायक नदियां, तो सहायक नदियों में इसकी मानसी, वाकल, सेई, हथमती, मेशवा, वेत्रक, माजक आदि ये इसकी सहायक नदियां हैं। इसकी सहायक नदियों की डिटेल देखते हैं, तब तक आप इसका स्क्रीनशॉट लीजिए। अब इसमें आगे अपन देखते हैं मानसी, वाकल, सई, ये जो मुख्य इसकी सहायक नदियां हैं इनके बारे में करते हैं। पहली सहायक नदी है सई नदी, और सई नदी का उद्गम होता है, सई नदी का उद्गम पादरला की पहाड़ियां, पादरला की पहाड़ियां गोगुंदा उदयपुर, पादरला की पहाड़ियां उदयपुर। और ये जो सई नदी है, इस सई नदी से सई परियोजना बनी, और सई परियोजना जो है, इस सई परियोजना से जवाई बांध में जलापूर्ति होती है, जवाई बांध में जलापूर्ति। और इस जलापूर्ति के लिए सई पर सुरंग बनाई गई, जल सुरंग बनाई गई और उसके माध्यम से जलापूर्ति होती है। मानसी नदी, मानसी नदी, मानसी नदी जो है इसका उद्गम गोरा गांव, गोगुंदा उदयपुर, पादला की पहाड़ियां कोटड़ा के पास में है और ये गोरा गांव उदयपुर गोगुंदा के पास में है। और मानसी जो है, मानसी की सहायक है वाकल नदी, और इन दोनों के सहयोग से मानसी, मानसी वाकल जल सुरंग बनी, जो 4.6 किलोमीटर लंबी जल सुरंग है। और मानसी वाकल बांध, मानसी वाकल बांध जिससे उदयपुर को जलापूर्ति होती है, उदयपुर को जलापूर्ति। तो ये अपनी थी साबरमती नदी, जो गुजरात की जीवन रेखा है, गुजरात की प्रमुख नदी है, राजस्थान से निकलती है और गुजरात की प्रदूषित भी है, सबसे प्रदूषित नदी भी है। और इस पर मानसी वाकल और सई ये दो परियोजनाएं भी है। सई से जवाई बांध को लाभ मिलता है, जवाई परियोजना को लाभ मिलता है, और मानसी वाकल से उदयपुर में जलापूर्ति होती है। और अपने ये जो नदी है ये राजस्थान से सिर्फ निकलती है, उदयपुर में ही सिर्फ इसका बहाव है और किसी भी जिले में बहाव नहीं है। और एकमात्र नदी है जो यहाँ से निकलती है और सीधी गुजरात चली जाती है और गुजरात की प्रमुख नदी। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। धन्यवाद।